हेलो दोस्तों, मैं शोभित कुमार चौधरी आपका वेलकम करता हूं अपने यूट्यूब चैनल Accounts haveli पर। उम्मीद करता हूं आप सभी अच्छे होंगे, मजे में होंगे। चलिए शुरू करते हैं आज का वीडियो। आज मैं आपसे फर्दर आगे बात करने वाला हूं। लास्ट क्लास में आपको टोटल बता दिया था कि ऑपरेटिंग एक्टिविटी का जो फॉर्मेट है वो कैसा बनता है। आज हम कुछ क्वेश्चंस के थ्रू समझेंगे उन कॉन्सेप्ट्स की अंडरस्टैंडिंग, जो भी थोड़ा प्लस माइनस होगा, जो थोड़ा सा आपकी समझ से बाहर चीजें रह गई होगी, आज वो आपको प्रैक्टिकल की हेल्प से समझ में आ जाएगी। तो करते हैं डिस्कस। मैं एक एग्जाम्पल मान लेता हूं और एग्जाम्पल के थ्रू आपको धीरे धीरे बताता चलूंगा सारे कॉन्सेप्ट्स को, सारी जो बारीकियां हैं धीरे धीरे आपको मैं एक्सप्लेन कर दूंगा। तो जैसे मान तो फॉर्मूला जो आपको बताया था उसी के हिसाब से चलेंगे और क्वेश्चन को सोल्व कर लेंगे। पहला क्या बताया था मैंने बच्चों, सबसे पहले हम क्या करते हैं, हम closing balance of profit and loss में से माइनस करते हैं opening balance of profit and loss. तो यहाँ पर क्लोजिंग बैलेंस दो लाख का है और ओपनिंग डेढ़ लाख का है, दैट मीन्स कितना बचेगा, पचास हजार रुपये का आपका यहाँ पर डिफरेंस आएगा। फिर क्या बताया था, क्या करते हैं सर, फिर हम देखते हैं ट्रांसफर टू रिजर्व कितना है, कि हम कितना रिजर्व में ट्रांसफर कर रहे हैं। उसके बाद हम देखते हैं कि हमारा proposed dividend of previous year, या इसकी जगह दे रखा हो dividend paid in current year into current year, ये इंफॉर्मेशन हमें चाहिए। फिर हमें चाहिए क्या, Provision for tax, और ये हमें चाहिए करंट ईयर का। तो ये इंफॉर्मेशन हमें चाहिए होती है और इन्हीं को पुट करने के बाद हमारा आंसर निकलेगा। यार दो बातें यहाँ से बहुत ज़रूरी हैं जो समझ के चलो। जो प्रोविज़न है टैक्स का वो करंट ईयर का लेना है, लेकिन अगर प्रपोज डिविडेंड दे रखा है तो वो प्रीवियस ईयर का प्रपोज डिविडेंड लेना है, या फिर dividend paid in current year लेना है। मींस करंट ईयर में डिविडेंड पेड किया है या इंटरिम डिविडेंड है वो हमें लेना है, Proposed dividend of previous year है वो हमें लेना है। क्यों? क्योंकि क्रोनोलॉजी जो है सीधी साफ है, जो पिछले साल प्रपोज हुआ होगा वो इस साल पेड हुआ होगा, तो इस साल उससे कैश का इनफ्लो या आउटफ्लो बनेगा, इसीलिए यहाँ पे हम उसको लेके चल रहे हैं। Provision for tax, जो प्रीवियस ये करंट ईयर में जो प्रोविजन बना है उसकी पेमेंट नेक्स्ट ईयर में जाकर होगी, तो यहां इससे कोई कैश पे इंपैक्ट नहीं पड़ रहा है, इसलिए इसको वापस से हम यहाँ एडजस्ट करके चल रहे हैं। सर ये जो प्रपोज डिविडेंड है प्रीवियस ईयर का, तो ये इस साल हमने जो पेड किया होगा इसको हम यहाँ पर बच्चों ऐड कर देंगे। इतना आपको समझ के चलना है, पकड़ के रखनी है बातें कि प्रपोज प्रीवियस ईयर का चाहिए और provision of tax current year का चाहिए। ये ना दे रखा हो तो dividend paid into current year हमें दे रखा होगा। ये इंपॉर्टेंट बातें हैं जहां से कंफ्यूजन क्रिएट होता है और जो हमसे गलती हो जाती है। हम क्या करते हैं, propose dividend of previous year के साथ साथ हम अपने आप ही याद कर लेते हैं provision for tax of previous year, वो नहीं है, वो गलत हो जाएगा, इसलिए समझ के चलें। ट्रांसफर टू रिजर्व, रिजर्व में कितना ट्रांसफर किया है, तो क्वेश्चन में ये जो मैंने गिवन है डायरेक्ट ट्रांसफर ही ले रखा है, तो ट्रांसफर किया गया है रिजर्व में एक लाख, तो एक लाख रुपए रिजर्व में ट्रांसफर किए गए हैं। उसके बाद देखें बच्चों, provision for tax current year का दिया हुआ है, वही हमें चाहिए करंट ईयर का प्रोविजन, तो करंट ईयर का जो टैक्स का प्रोविजन है वो पचास हजार का दे रखा है, उसको हम ऐड कर लेंगे। इसी तरीके से propose dividend of previous year, previous year का प्रपोज डिविडेंड दे रखा है जो कि दस हजार रुपये का है, तो ये भी हमें चाहिए होता है propose dividend of previous year जो दस हजार का है। इसके अलावा जो propose dividend of current year है ये हमारे काम का नहीं है, ये इंफॉर्मेशन यहाँ पर नहीं आएगी क्योंकि इस बार जो डिविडेंड प्रपोज किया गया है वो अभी एजीएम में अप्रूव्ड होगा, तब जाके कहीं अगले साल इसकी बात होगी, तो ये यहाँ नहीं आएगा, ये बेकार की बात है। ऐसे ही Provision for tax जो है वो प्रीवियस ईयर का प्रोविजन दे रखा है, तो प्रीवियस ईयर का जो प्रोविजन दे रखा है वो हमें इसकी नीड यहाँ पर नहीं है, इसकी नीड हमें यहाँ पर नहीं है। हमें यहाँ किसकी नीड है, provision for tax current year, current year में जो Provision for tax है हमें यहाँ पर उसकी नीड है, ये प्रीवियस ईयर का प्रोविजन हमें यहाँ नहीं चाहिए। तो इस तरीके से हम इसको प्लस माइनस करने के बाद में Profit before tax कैलकुलेट कर लेंगे, जो कितने का आएगा बच्चों, एक लाख, दो लाख, दो लाख दस हजार। इस तरीके से दो लाख दस हजार रुपए का हमारा Profit before tax आ जाएगा। इंपॉर्टेंट बातें यहां से क्या निकल के आई, प्रपोज डिविडेंड के बारे में जो बताया वो बहुत ढंग से कहीं पे इंपॉर्टेंट लिख के याद रखो उसको, बहुत इंपॉर्टेंट है। और Provision for tax के बारे में तो आगे अभी फर्दर बहुत सारी बातें होंगी। चलिए बच्चों आगे बात करता हूं, आपके सामने मैंने कुछ एग्जाम्पल लिए हैं, एग्जाम्पल टू, एग्जाम्पल थ्री, एग्जाम्पल फोर। इन एग्जाम्पल में भी हमें Profit before tax की ही कैलकुलेशन करनी है। क्वेश्चन में क्या-क्या फर्क आएंगे जब आप प्रैक्टिकल क्वेश्चन करेंगे तो किन-किन छोटी-छोटी बातों को आपको दिमाग में रखना है। इस तरीके के क्वेश्चन पेपर में बहुत इंपॉर्टेंट हो जाते हैं, ये बारीक पॉइंट पेपर में पूछ लेता है, तो आप इस तरीके के क्वेश्चन में कोई गलती ना करें। मैं पहले से ही इस तरीके के एग्जाम्पल आपको करा के चल रहा हूं जिससे आपकी प्रॉब्लम सोल्व हो जाएगी। देखिए जरा, जैसे मैं बात करता हूं, अभी मैंने यहां पर आपके सामने ये जो एग्जाम्पल लिया था एग्जाम्पल नंबर टू, इस एग्जाम्पल नंबर टू के मैं आंसर की बात करता हूं कि किस तरीके से आप इसे सोल्व करेंगे। जल्दी से देखें, यहां पर हमें करना क्या होता है, पहले अपना फॉर्मेट लिख लेते हैं जो हमने आपको याद कराया है। Closing balance of profit and loss में से हम माइनस करते हैं बच्चों opening balance of profit and loss, यानी कि क्लोजिंग बैलेंस में से हमें ओपनिंग बैलेंस को घटाना होता है। 21 वाला ये हमारा क्लोजिंग बैलेंस है जो कि एक लाख रुपए का है और ओपनिंग बैलेंस जो है हमारा वो पचास हजार रुपए हमें यहां से घटाने हैं इस तरीके से। तो इसको माइनस करने के बाद कितना आएगा, ये थोड़ी सी बात, छोटी सी बात है, मैथमेटिकल अप्रोच वाली बात है, लेकिन इंपॉर्टेंट हो जाती है, कुछ लोग गलतियां कर जाते हैं। बेटा ढंग से देखना है आपको। यहाँ पे क्लोजिंग में हमारे पास एक लाख बचा है, जबकि ओपनिंग में ये जो पचास हजार दे रखा है, इस ब्रैकेट में लिखने का मतलब मेरा है लॉस से, यानी कि ये हमें लॉस दे रखा है। अगर कोई डिजिट आपको नेगेटिव में देता है प्रॉफिट एंड लॉस में तो उसका मतलब होता है वो आपका नुकसान चल रहा है। बी केयरफुल। तो बेटा ये हमें माइनस करने हैं माइनस के पचास हजार, तो ये माइनस माइनस प्लस हो जाएंगे, इसका मतलब यहां आंसर कितने का आएगा, वन लाख फिफ्टी थाउजेंड का आएगा। ये बात आपको एक छोटी सी थी जो समझानी थी, प्लस माइनस के ओरिएंटेशन को दिमाग में रखें। यहाँ भी कुछ लोग गलती कर देते हैं और एक लाख में से पचास हजार को जब वो इस तरीके से लॉस को माइनस करेंगे तो वो यहाँ आंसर पचास हजार निकालेंगे, जो कि पचास हजार नहीं डेढ़ लाख आएगा। ये बात आपको ध्यान रखनी है। फिर हम क्या देखते हैं, हमें क्या लेना है, ट्रांसफर टू रिजर्व, कि रिजर्व में कितना ट्रांसफर किया गया है। तो रिजर्व में कुछ भी ट्रांसफर नहीं किया गया है, पहले भी रिजर्व एक लाख के थे, अभी भी ए, पहले भी एक लाख के थे, आज भी एक लाख के ही हैं। प्रपोज डिविडेंड हमें दे रखा है, ये प्रीवियस ईयर का प्रपोज डिविडेंड है, ये करंट ईयर का प्रपोज डिविडेंड है। मैंने क्या कहा, करंट ईयर वाला कोई लेन देन नहीं है, इसको काट देंगे। हमें क्या चाहिए, ये वाला, ये वाला हमें चाहिए, तो इसको हम ले लेंगे Proposed dividend of previous year, क्योंकि जो प्रीवियस ईयर वाला प्रपोज्ड है वो इस साल में पेड किया गया होगा, इसलिए हम यहाँ पे उसको ऐड कर रहे हैं। बी केयरफुल सर, जब हमने प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट बनाया होगा तो ये साठ हजार हमने वहां एडजस्ट किए होंगे अपने अप्रोप्रिएशन में, तो बेटा इसीलिए तो हमने इसको यहां पर ऐड किया है, क्योंकि इसकी सही जगह जो माइनस होने की है वो Financing Activity है, तो इसको Financing Activity में एडजस्ट होना है, लेकिन ये ऑलरेडी पी एंड एल एडजस्टमेंट में एडजस्ट हो रखा है, पी एंड एल अप्रोप्रिएशन में एडजस्ट हो रखा है, तो हम वापस से इसको यहाँ ऐड कर रहे हैं और ले जाकर कहां से माइनस करेंगे, Financing Activity से माइनस करेंगे। अगर थोड़ा सा आप और लॉजिक से समझना चाहते हो तो इसको हम propose dividend of previous year को यहाँ ऐड कर रहे हैं। ऐड करने का लॉजिक क्या है, क्योंकि ये फाइनेंसिंग में जाना है और ऑलरेडी ये जो बैलेंस दे रखे हैं ये आफ्टर अप्रोप्रिएशन ही होते हैं, तो इसमें एडजस्ट कर रखा है। फाइनेंसिंग की चीज फाइनेंस में एडजस्ट होनी चाहिए, यहां एडजस्ट क्यों हो रही है, तो वापस से उसको प्लस कर दिया और Financing Activity में से माइनस करेंगे। फिर सर ये प्रपोज डिविडेंड जो करंट ईयर का है, ये बेटा ये फाइनेंशियल स्टेटमेंट का पार्ट नहीं होता है, ये नोट्स टू अकाउंट में लिखा जाता है। क्यों? क्योंकि रूल इसके रिगार्डिंग अभी दो तीन साल पहले इसके रूल चेंज हुए हैं। हम क्या करते हैं, पहले जब करंट ईयर में डिविडेंड को प्रपोज करते हैं तो फिर हम उसका अप्रूवल लेना होता है, तो अप्रूवल लेने के बाद वो फाइनेंशियल स्टेटमेंट में रिकॉर्ड किया जाता है। तो इससे अभी कोई लेना नहीं है, ये बैलेंस शीट का पार्ट ही नहीं है, तो ये काम की इंफॉर्मेशन नहीं है। ये वाला हमने पेड किया होगा ऑलरेडी, ओपनिंग क्लोजिंग में से हमारा एडजस्टेड था, यहाँ पर वापस से इसको ऐड कर रहे हैं, क्यों? क्योंकि फाइनेंसिंग में से ले जाकर माइनस करेंगे। इसके बाद क्या बचता है, और कोई इंफॉर्मेशन दे नहीं रखी है, तो हम क्या मान लेंगे कि जो Provision for tax है गिवन नहीं है हमें, तो नील मान लेंगे और यहाँ से अपना आंसर निकाल लेंगे, दो लाख दस हजार हमारा Profit before tax आ जाएगा। चलिए देखिए, इसी तरीके से अब बात करते हैं एग्जाम्पल थ्री का क्या आंसर होगा। एग्जाम्पल थ्री में आपके सामने इंफॉर्मेशन दे रखी है बच्चों। क्या इंफॉर्मेशन है कि करंट ईयर में इस बार लॉस हुआ है, करंट ईयर में एक लाख का लॉस हुआ है और प्रीवियस ईयर में हमारे पास पचास हजार का प्रॉफिट था। तो सेम क्या करते हैं, बी केयरफुल बच्चों, closing balance of profit and loss, जो क्लोजिंग बैलेंस दे रखा है वो पहले से ही नेगेटिव है तो उसको नेगेटिव में ही रखेंगे, बी केयरफुल। फिर हमें इसमें से माइनस करना है क्या, opening balance of profit and loss, और जो ओपनिंग बैलेंस है प्रॉफिट एंड लॉस का वो है हमारा पचास हजार का। तो कितने का आ जाएगा हमारा, इनको प्लस माइनस करने के बाद में जल्दी से बताएं क्या होगा, यहाँ पे कितना आ जाएगा, एक लाख पचास हजार यहाँ पर नेगेटिव के आ जाएंगे। ये देखिए बच्चों, ये भी माइनस की इंफॉर्मेशन है, हमें माइनस करना है, इन पचास हजार को हमें एक लाख में से माइनस करना है जो कि पहले से ही नेगेटिव है। तो यहाँ पर माइनस माइनस वाली दोनों इंफॉर्मेशन प्लस हो जाएंगी और सिंबल भी माइनस का आ जाएगा। इसका मतलब दोनों को एडजस्ट करने के बाद एक लाख पचास हजार जो आ रहा है वो माइनस का आ रहा है। बी केयरफुल। अब हम क्या करेंगे, ट्रांसफर टू रिजर्व, कि हम कितना रिजर्व में ट्रांसफर करेंगे। तो ट्रांसफर टू रिजर्व कितने का है हमारा, बीस हजार का ट्रांसफर टू रिजर्व हुआ था। ये इंफॉर्मेशन आपके सामने है, बी केयरफुल। इसके अलावा हमने provision for tax for current year का प्रोविजन जो है टैक्स का कितने का बनाया था, चालीस हजार का, तो प्लस कर देंगे बच्चों Provision for tax जो कि चालीस हजार रुपये का है। उसके बाद आप क्या करेंगे, dividend paid in current year, जो करंट ईयर में आपने डिविडेंड पेड किया है उसको भी आप प्लस कर देंगे, तो डिविडेंड पेड भी हमारा प्लस हो जाएगा पचास हजार का। जो निकल के आएगा वो कहलाएगा हमारा Profit before tax, जो कि अभी भी नेगेटिव ही आ रहा है। ठीक है, आप आंसर लिख लेंगे यहाँ पे। इसके बाद हम बात करते हैं अपना एग्जाम्पल नंबर फोर की, कि एग्जाम्पल नंबर फोर में हमें क्या करना है। बेटा इसमें जो मेन चीज है वो बस यही है, यही समझाने के लिए मैं ये क्वेश्चन करा रहा हूं कि आप गलती ना कर दें, बस इसी बात को समझा रहा हूं, बाकी आप सब समझते हैं। एग्जाम्पल नंबर 4 में आ जाएं तो एग्जाम्पल नंबर 4 में देखें क्या करेंगे, closing balance of profit and loss, और कितना है पी एंड एल का क्लोजिंग बैलेंस हमें दे रखा है सर, ये भी माइनस का, ऑलरेडी माइनस का 1 लाख है। इसमें से हम माइनस करेंगे क्या, जो हमारा बच्चों opening balance of P and L होगा। तो हमारा जो opening balance of P and L है वो कितने का दे रखा है, वो भी नेगेटिव में 20,000 ही दे रखा है। बड़ी कमाल की इंफॉर्मेशन है, जल्दी से मुझे बताएं कमेंट करके कितना आएगा ये। ये आंसर आपको निकालना है और मुझे कमेंट करके बताना है। बाकी इसमें मैं लिख देता हूं कि क्या चाहिए हमें, Proposed dividend of previous year चाहिए, जो क्वेश्चन में कहीं भी नहीं है, मतलब नील हो जाएगा। और साथ में हमें क्या चाहिए, Provision for tax चाहिए। Provision for tax भी क्वेश्चन में गिवन नहीं है, केवल क्या दे रखा है, टैक्स पेड दे रखा है 40,000 का। तो ये भी एक इंपॉर्टेंट बात है जो आपको समझनी है और आगे मैं चर्चा इसी के बारे में करूंगा। बेटा जब क्वेश्चन में भी केयरफुल लिख लें इस बात को, इंपॉर्टेंट है। जब क्वेश्चन में आपको ओनली टैक्स पेड, यानी कि क्वेश्चन में केवल टैक्स पेड गिवन हो और बाकी इंफॉर्मेशन ना दे रखी हो, तो हम ये मान लेते हैं कि जितना हम प्रोविजन बनाते हैं उतना ही पेड हुआ होगा। दोनों इंफॉर्मेशन को हम बराबर मान लेते हैं। तो यहाँ पर जो करंट ईयर में इन्होंने टैक्स पेड किया है 40,000 का, तो हम ये मान लेंगे कि 40,000 का इन्होंने टैक्स पेड किया होगा और 40,000 का ही टैक्स का आगे के लिए प्रोविजन बना लिया होगा। ये हमने अज्यूम किया है कि जितना इन्होंने टैक्स पेड किया है उतना ही इनका प्रोविजन है, यानी कंपनी को पहले से पता है कि हमारा 40,000 का टैक्स जाता है, तो पिछले साल 40,000 का टैक्स पेमेंट इस साल वो कर रहे हैं तो अगली साल के लिए भी वो 40,000 का प्रोविजन बनाकर रखेंगे, हम ऐसा मान लेंगे क्योंकि और इंफॉर्मेशन हमारे पास नहीं है। तो काम की बात क्या हो गई कि अगर क्वेश्चन में टैक्स पेड दे रखा हो लेकिन हमारे फॉर्मूले में तो हमें Provision for tax चाहिए, तो हमने ऊपर देखा, ऊपर कुछ भी टैक्स के बारे में इंफॉर्मेशन नहीं है क्वेश्चन में, ना एडिशनल में टैक्स Provision for tax के बारे में इंफॉर्मेशन है, केवल टैक्स पेड दे रखा है कि हमने टैक्स पेड किया है 40,000 का, तो जितना हमने पेड किया है उतना ही हम प्रोविजन मान के यहाँ ऐड कर देंगे। ठीक है बच्चों, इस तरीके से ये आपका Profit before tax आ जाएगा। अब नेक्स्ट बात करूंगा मैं पूरा डिटेल में Provision for tax के बारे में जो इंपॉर्टेंट है, अब मैं आगे उसकी बात करूंगा। मुझे जरूर इसका कमेंट करके बताएं कि ये कितना आया है आंसर और ये आंसर कितना आया है, ये मैं आपके ऊपर छोड़ता हूं। पेपर में इस तरीके के क्वेश्चन पूछे जाने की संभावनाएं बहुत ज़्यादा रहेंगी, तो इसलिए इन क्वेश्चंस को ढंग से करते रहें। साथ में लाइक और कमेंट भी किया करें, और अगर आपको ये क्लास इन्फॉर्मेटिव लगती है और लगता है कि आपने इससे कुछ सीखा है तो अपने साथी लोगों को भी इसको शेयर कर दिया करें, उन तक भी इस क्लास को पहुंचा दें ताकि उनकी भी थोड़ी सी हेल्प हो जाए और हमारी भी हेल्प हो जाए, हमें भी सब्सक्राइबर, लाइक और कमेंट मिल जाए। जब तक के लिए पढ़ते रहें, बढ़ते रहें।